जब से मैंने प्रवेश किया भारतीय जनता पार्टी में, बड़ी कृपा रही, जेपी नड्डा साहब जी ने खुद आमंत्रित किया था, तो वो विधानसभा के चुनाव से पहले की बात है। और इस मंशा में पार्टी में आया था क्योंकि कई वर्षों के बाद इस देश को श्री नरेंद्र modi जैसा एक नेता, एक नेतृत्व प्रदान हुआ और प्रभावित होके मैंने भी पार्टी में प्रवेश किया कि ऐसा ऐसा नेता हो तो क्यों ना उसके साथ हम चलें। तो अब एक मलाल सा दिल में रह गया उस चुनाव के बाद कि देखिए, जिस प्रधानमंत्री ने अपने मुंह से एक बार नहीं कई बार बातचीत में कहा, रैलीज में कहा कि मेरी जन्मभूमि जो है वो गुजरात है और मेरी कर्म भूमि जो है वो हमारी himachalpradesh है। इतनी बड़ी बात कह गई कि कर्म भूमि himachalpradesh. दूसरी बात कि एक दुनिया में, देश विदेश में सबसे बड़ा विशाल राजनीतिक दल भारतीय जनता पार्टी, जिसका अध्यक्ष जो है वो एक हिमाचल का धरती पुत्र श्री जेपी नड्डा जी, पूरे राष्ट्र के अध्यक्ष, बीजेपी के अध्यक्ष हों, उस चीज़ का बात भी हमने ध्यान न करते हुए ये राज्य जो था जिनको सब कुछ मिल रहा था केंद्र से, ये हमने उनके हाथ दे दिया, कांग्रेस के हाथ दे दिया, जिसका नेतृत्व इस वक्त ऐसे शख्स के हाथ में है जिसकी ना तो इतनी बुद्धिमत्ता है, जहाँ ना उसको कोई तजर्बा है, अनुभव है कि सरकारें कैसे चलती हैं। मतलब इस वक्त दिवालिया हर प्रकार से, फाइनेंशियली, वित्त विषय के मात्र नहीं, हर प्रकार का दिवालिया निकाल रखा है उस इंसान ने, उस कांग्रेस के हाथ में दे दी। तो हमें बड़ा खेद है इस चीज़ का और मैं समझता हूँ कि दुर्भाग्य है हमारा। पर चलो, इस बार फिर लोकसभा का चुनाव आ गया, हमें मौका मिल गया है।